So hello guys and welcome back to my another video. तो आज के इस Video में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कहीं आपका भी Phone hack तो नहीं। जी हाँ, बहुत से लोगों को ये पता नहीं होता है कि वो कैसे चेक करें कि उनका Phone hacked है या नहीं है। तो चलिए आज के इस Video में आप सभी को यही बताने वाला हूँ कि आप अपने फ़ोन को कैसे चेक कर सकते हैं कि वो हैक्ड है या फिर नहीं है। तो इसके लिए सबसे पहला तरीका जो है वो आपको करना क्या है, अपने फ़ोन के डायलर पे आना है और यहाँ पे आपको आके एक नंबर डायल करना है, स्टार हैश सिक्स सेवन हैश, और सिंपली इस पर कॉल लगा दो। और फिर देखिए यहाँ पे कुछ कोड्स आएंगे और यहाँ पे सारा कुछ लिखा होगा कि देखिए यहाँ पे call forwarding, voice, data, fax, SMS. यहाँ पर अगर हर एक में नॉट फॉरवर्डेड लिखा हुआ है तो आपका फ़ोन बिल्कुल ही सेफ़ है। और ये एक तरीका है चेक करने का कि आपका Phone hacked है या फिर नहीं है। और अगर ये फॉरवर्डेड दिखाता है आपका कोई भी ऑप्शन तो उसे हटाने के लिए क्या करना है आपको, सिंपली एक नंबर और बता रहा हूँ, उसे आपको डायल करके कॉल कर लेना है। उस पर आपको डायल करना है हैश ज़ीरो ज़ीरो टू हैश और सिंपली एक करके इस पर आपको कॉल कर देना है। तो आप जैसे ही करोगे आपका जितना भी जो भी आपका फॉरवर्डिंग ऑन होगा वो सिंपली ऑफ हो जाएगा। यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा है call forwarding all services has been disabled. तो पहला तरीका तो ये है चेक करने का। और अभी दूसरा तरीका क्या है, आपको अपने फ़ोन में जीमेल चेक करना है। तो आप सिंपली अपने फ़ोन में जीमेल ओपन कर लो और यहाँ पे देखिए सिंपली आपका जो टॉप राइट साइड में सर्कल टाइप का दिख रहा है ना, इस पर सिंपली आपको क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे आपको सिंपली ये चेक करना है कि कहीं यहाँ पे कोई ऐसा जीमेल तो अवेलेबल नहीं है ना जो आपने कभी बनाया ही नहीं। अगर वैसा कुछ लग रहा है आपको कि कोई अनजान सा जीमेल यहाँ पे लॉगिन है मेरे फ़ोन में, तो तुरंत उस पर क्लिक करके और उसे वहाँ से डिसेबल करो। ये भी एक तरीका है फ़ोन चेक करने का कि आपका हैक्ड है या फिर नहीं। अगर कोई और जीमेल लॉगिन होगा यहाँ पे तो वो आपके डेटा हैक कर सकते हैं यहाँ से। तो चलिए अभी चलते हैं तीसरे तरीके की ओर। और तीसरा करना क्या है आपको कि आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन होने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे सर्च बार में जाके यहाँ पे सर्च करना है सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी। और जैसे ही आप इसे सर्च करोगे तो यहाँ पे देखिए आपके पास जो भी इंटरफेस आएगा ना, सिंपली आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे मोर सिक्योरिटी सेटिंग्स में जाना है। और फिर देखिए यहाँ पे अभी जो आपके सामने इंटरफेस है, सिंपली इसे थोड़ा स्क्रॉल करो, नीचे आओ और यहाँ पे फिर देखिए डिवाइस एडमिन ऐप्स का ऑप्शन मिल जाता है आपको एक। सिंपली इस पर क्लिक करके ओपन कर लो इसे। इसे ओपन होने के बाद देखिए यहाँ पे डिवाइस एडमिन ऐप्स में आपको ये चेक करना है कि कहीं आपके जो इंटरनल फ़ोन का जो ऐप है उसके अलावा कोई और भी ऐप तो नहीं है ना यहाँ पे जिसे आपने एडमिन बना के रखा हुआ है। अगर ऐसा कुछ है तो उसे जल्दी वहाँ से हटाओ, डिसेबल करो, नहीं तो वो आपका सारा डेटा चुरा सकता है आपके फ़ोन से। तो ये था तीसरा तरीका। और अभी चलते हैं चौथे तरीके की ओर जो है व्हाट्सएप का। तो चलिए व्हाट्सएप को ओपन करते हैं पहले अपने फ़ोन में। और व्हाट्सएप ओपन होने के बाद करना क्या है हमें कि ऊपर देखिए टॉप राइट साइड में यहाँ पे जो थ्री डॉट का हमें साइन मिल रहा है ना, सिंपली इस पर क्लिक कर लो आप। और यहाँ से देखिए जो थर्ड नंबर पे ऑप्शन मिल जाता है हमें लिंक डिवाइस का, तो सिंपली इस पर क्लिक करो।
और यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको दिख जाएगा कि यहाँ पे अगर कोई और डिवाइस में आपका व्हाट्सएप लॉगिन है तो सिंपली देखिए, ये तो मैंने अपने पीसी में कर रखा है। तो यहाँ पे देखिए Google Chrome Windows last active today at इतना एम तो मैंने आज सुबह अपने पीसी पे चलाया था तो यहाँ पे शो कर दे रहा है कि मेरा व्हाट्सएप कहाँ कहाँ पे और लॉगिन है। तो सिंपली आपको ये चेक करना है यहाँ पे कि कोई और अननोन डिवाइस तो नहीं है ना जो आपको व्हाट्सएप लॉगिन किया हुआ है। तो सिंपली अगर उसे हटाना भी है तो आपको करना क्या, उस पर क्लिक करो और यहाँ से देखिए लॉग आउट का एक ऑप्शन आ जाता है हमें और ये लोकेशन भी दिखा देता है कि कहाँ पे आपका लॉगिन हुआ है। तो सिंपली इसे लॉग आउट पर क्लिक करो, वो वहाँ से लॉग आउट हो जाएगा। तो इन चारों चीज़ों का आप ध्यान रखो और हमेशा चेक करते रहो ताकि आपको पता चल सके कि आपका फ़ोन कहीं हैक तो नहीं है ना। तो सिंपली इसे हमेशा आप चेक करते रहना। तो I guess कि आपके लिए Video helpful हुई होगी। तो Video अच्छी लगी तो Video को Like करना और या शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, और चैनल पर नया हो तो इसे Subscribe ज़रूर कर लेना।